बॉलीवुड एक्टर सनी देओल की मोस्ट अवेटेड फिल्म गदर 2 अगले महीने 11 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म की टक्कर अक्षय कुमार की OMG 2 के साथ होने वाली है। इन दिनों ही फिल्म के पहले पार्ट बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुए थे। ऐसे में गदर 2 और OMG 2 के क्लैश को लेकर खूब चर्चा हो रही है। इस बीच सनी देओल ने एक इंटरव्यू के दौरान गदर 2 और OMG 2 के क्लैश को लेकर बात की है। सनी देओल ने कहा कि मुझे समझ नहीं आता कि लोग फिल्मों की तुलना क्यों करते हैं, जबकि उनके बीच कोई तुलना नहीं है। अच्छी फिल्मों की तुलना दूसरे से नहीं की जानी चाहिए। सनी ने कहा कि 2001 की फिल्म गदर एक प्रेम कथा आमिर खान स्टारर लगान के साथ टकरा गई थी। गदर ने बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ से अधिक की कमाई की थी, जबकि लगान ने बहुत कम कमाई की। मुझे समझ नहीं आता कि लोग तुलना क्यों करते हैं, चाहे वो व्यवसाय हो या संभावना के बिंदु से। एक्टर ने कहा कि मैं जो कहने की कोशिश कर रहा हूं वह यह है कि जो फिल्म ज्यादा अच्छी होती है फिर भी आप उसकी दूसरे फिल्मों की बराबरी में ले आते हो। जिस चीज की बराबरी नहीं है मत करो। बता दें कि गदर 2 का निर्देशन अनिल शर्मा ने किया है। इस फिल्म में सनी देओल, अमीषा पटेल, उत्कर्ष शर्मा, मनीष बंधावा, सिमरत कौर और लव सिन्हा नजर आएंगे। इस बार सनी देओल अपने बेटे के लिए पाकिस्तान जाएंगे।